हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Khushi Star Foods में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ऐसे छोटे-छोटे cooking tips जो मेरे काफ़ी काम आते हैं। उम्मीद करती हूँ ये टिप्स आपके भी काफ़ी काम आएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के आज के ये टिप्स देख लेते हैं। पहली टिप मेरी आंवले को लेकर है। आंवले का जूस निकालने का एकदम आसान तरीका शेयर कर रही हूँ। बिना जूसर के, बिना मशीन के, कम मेहनत से आंवले का जूस कैसे निकालें। आपको लेना है एक ग्रेटर और ग्रेटर की सहायता से आंवले ग्रेट कर लेने हैं। ये तीन आंवले मैंने ग्रेट कर लिए, देखिए गुठली अलग निकाल दी है। अब एक कांच के गिलास में गर्म पानी लें और ये जो आंवले का पल्प है हम गर्म पानी में डालेंगे। ध्यान रहे आपको कांच का बर्तन ही लेना है। आधा छोटा चम्मच काला नमक डालकर अच्छे से मिला दें और इसे ढक कर रखेंगे हम आधा पौन घंटे के लिए। आप चाहें तो इसे ज़्यादा देर भी रख सकते हैं या फिर इसे ओवरनाइट भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद इसे छान कर आप खुद पिएं या बच्चों को पिलाएं। फ्रेश आंवला जूस तैयार है। और इसका ये जो फाइबर बच जाता है ना, इसे फेंके ना, इसे धूप में सुखा कर रख लें, इसे काम में ले सकते हैं। फ्रेंड्स, आंवले के हेल्थ बेनिफिट के बारे में तो आप सभी जानते हैं। आंवला हमारी सेहत का सुपर फूड है, इसलिए आंवले को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। ये वाली टिप भी मेरे आंवले को लेकर ही है। आंवले से मैं आपको मुखवास बनाना बता रही हूँ, कैसे आप मुखवास बनाकर रख सकते हैं आंवले का। ये आठ नौ आंवले मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिए हैं, गुठली अलग निकाल दी। आपको जितना मुखवास बनाना है उसके हिसाब से आप आंवले ले लें। आधा छोटा चम्मच काला नमक डालेंगे, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच भुना हुआ और पिसा हुआ जीरा, एक चम्मच पिसी हुई चीनी डालकर अच्छे से मिला लें। ये सारी चीज़ें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लें। अब हम इसे धूप में रखेंगे सूखने के लिए तीन चार दिन के लिए। देखिए आंवले का मुखवास हमारा तैयार है। मैंने लगभग तीन दिन के लिए इसे धूप में सुखा लिया था, अच्छे से सूख गया। अब हम इसे किसी कांच के जार में भर कर रख लेंगे। कांच के जार को मैंने अच्छे से धोकर धूप में सुखा लिया था और ये मुखवास हम इसमें भर कर रख लेंगे, साल भर तक काम में ले सकते हैं। ये डाइजेशन में काफ़ी हेल्प करेगा और खाना खाने के बाद आप इसे खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आप ऐसे मुखवास बनाकर रख सकते हैं। जब कैसरोल में हम गरम-गरम रोटी कॉटन के कपड़े में लपेट कर रखते हैं तो जो नीचे वाली एक दो रोटी है वो पसीज जाती है, गिल्ली हो जाती है, उसको कोई खाना पसंद नहीं करता और वो हमारी एक दो रोटी वेस्ट जाती है। तो उससे बचने के लिए आप कैसरोल में पहले कोई छोटी कटोरी या प्लेट सेट कर लें, उसके ऊपर फिर रोटी लपेट कर रखेंगे तो रोटी फ्रेश रहेगी, एक भी रोटी नहीं पसीजेगी। देखिए दूसरा कि आपका कैसरोल छोटा है, उसमें कटोरी या प्लेट सेट नहीं हो रही है या आप रखना नहीं चाहते, तो उसके लिए आप एक अखबार लें, अखबार को दो तीन फोल्ड कर लें, और कैसरोल में पहले नीचे बिछाएं, उसके ऊपर फिर आप रोटी लपेट कर रखेंगे तो रोटी बिल्कुल भी नहीं पसीजेगी, सारी रोटी फ्रेश रहेंगी। देखिए जो भी कैसरोल में मॉइस्चर बनेगा सारा अखबार सोख लेता है। अखबार कितना गिल्ला हो गया और कैसरोल भी हमारा सूखा है, सारी रोटी फ्रेश है। टिप्स छोटी सी है फ्रेंड्स, लेकिन बड़े काम की है। और आइए देखते हैं अब अगली टिप। इस टिप में मैं आपको दे रही हूँ एक साइड डिश चटनी की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी चटनी बनती है। एक मिक्सर जार में हरा धनिया डाल लें, दो तीन हरी मिर्च डाल लें, पाँच छः लहसुन की कली, एक टमाटर डाल लेंगे रफली चॉप करके। चटनी में हमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना, टमाटर के साथ ही पीसना है। दो मिनट में हमारी चटनी बनकर तैयार हो जाती है। आधा छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच कच्चा जीरा और मैंने लाल मिर्च डाली है। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लें। चटनी को मैंने पीस लिया है और ये झटपट से हमारी चटनी बनकर तैयार है। आपके खाने के स्वाद को दुगना कर देगी। दाल सब्जी खाकर बोर हो गए हो तो इस आसान सी चटनी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी चटनी बनती है। फ्रेंड्स, चुकंदर यानी बीटरूट के बारे में तो आप सभी जानते हैं कि हमारे लिए कितनी फ़ायदेमंद है। डॉक्टर भी इसे खाने की सलाह देते हैं। जिन लोगों में खून की कमी होती है तो उन्हें चुकंदर का सेवन ज़रूर करना चाहिए। ये एक चुकंदर लिया था मैंने, छील कर धोकर रफली चॉप कर लिया, मिक्सर जार में डाल लिया है। दो हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च मैंने कम तीखी वाली ली है, ज़्यादा तीखी नहीं है। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर लें। पाँच छः लहसुन की कली डालेंगे। आप लहसुन नहीं खाते तो स्किप कर दें। अब थोड़ा सा पानी डालकर और चुकंदर को महीन पीस लेंगे। एकदम महीन पीसना है। देखिए चुकंदर को मैंने पीस लिया है, कोई मोटे चंक्स रह गए हैं तो उसे आप निकाल दें। दो कटोरी गेहूं का आटा लिया है, आधा छोटा चम्मच नमक और आधा छोटा चम्मच कच्चा जीरा डाला है मैंने। जीरे से टेस्ट अच्छा आता है। और अब ये पिसा हुआ चुकंदर का पेस्ट हम आटे के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। पहले ये अच्छे से मिक्स हो गया। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए आटा गूँथ लेंगे। मिक्सर जार को धोकर ले लें। देखिए आटा गूँथ लिया है मैंने। अब आप इस आटे से रोटी बनाएं, पूड़ी बनाएं या पराठे बनाकर खा सकते हैं। यहाँ पे मैं पराठे बना रही हूँ तो एक लोई ले ली है। ट्रायंगल शेप में हम ये पराठे बनाएंगे। आप ये पराठे बच्चों को बनाकर देंगे तो बच्चे बड़े खुश होकर खाएंगे। बच्चों को टिफ़िन में पैक करके दें, बच्चों को कुछ कलरफुल देखने को मिलता है तो बड़े मन से खाते हैं वो। वैसे हम बच्चों को बीटरूट खाने के लिए देते हैं या जूस पीने के लिए देते हैं तो कई बार वो खाते नहीं हैं। आप उन्हें ये पराठे या पूड़ी बनाकर देंगे तो बड़ी आसानी से खा लेंगे। पराठे को हम देसी घी में सेकेंगे, बहुत ही टेस्टी पराठे बनते हैं फ्रेंड्स। उलटते पलटते पराठे को सेक लेना है।
देखिए पराठा हमारा कितने अच्छे से सिक गया और ये हमारा बीटरूट का पराठा बनकर तैयार है। हमने जो हरे धनिए की चटनी बनाई है उसके साथ आप ये पराठा सर्व करें या आप दही के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है। ये वाली टिप आपके काफ़ी काम आने वाली है फ्रेंड्स। जब हम काले चने उबालते हैं किसी रेसिपी के लिए, हमें सूखी सब्जी बनानी होती है इनसे चाट के लिए, प्रसादी के लिए, या फिर हमें चने वैसे ही खाने होते हैं तो पानी में नमक डालकर हम इनको उबाल लेते हैं। उबालने के बाद चने तो हम निकाल लेते हैं और इसका जो पानी बच जाता है उसे हम फेंक देते हैं, लेकिन इसका पानी फेंके ना, ये पानी बहुत ही हेल्दी होता है। चने का पानी से आप आटा गूँथ लें और फिर आप पूड़ी बनाएं, पराठे बनाएं, कुछ भी बना सकते हैं। मैं तो हमेशा जब चने उबालती हूँ उसका पानी बच जाता है, उससे आटा गूँथ लेती हूँ। तो फ्रेंड्स आज की थी मेरी ये छोटी-छोटी cooking tips. उम्मीद करती हूँ कि आपके भी ये काफ़ी काम आएगी। अगर आज की मेरी ये टिप्स आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। Thank you so much.